भारत का पहला एरक्राफ्ट केरियर आईनेस विकरांथ इंडियास फॉस्ट एरक्राफ्ट केरियर आईनेस विकरांथ हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब? उमीद करता हूँ अच्छे ही हूँगे अनसुनी कहानिया आपका हारद एक स्वागत करता है आज की एक और बेहत रोचक और महत्वपुरुण वीडियो में आज की इस वीडियो में हम आपको भारती सेना के एक बहुत महत्वपुरुण अंग के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने कई सालों तक भारत का साथ दिया और साथ ही कई बड़ी लडाईयों में भारत को जीत दिलाने में मदद की है इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत के सबसे पहले एरक्राफ्ट केरियर के बारे में जिसका नाम है INS विकरांद हम जानेंगे कि आखिर क्यों INS विकरांद भारत के लिए इतना महत्वपुरुन है और क्यों दूसरे देश इससे खौफ खाते हैं इसलिए वीडियो को वन तक जरूर देखेगा INS विकरांद भारत का सबसे पहला एरक्राफ्ट केरियर है जो भारत की जल सिना को एक अलग ही शक्ती प्रदान करता है INS विकरांद ही वो कारण है जिसके एक कारण पाकिस्तान जैसे कई देश भारत से खौफ खाते हैं भारत को जीत दिलाने के लिए और साथ ही भारत की नेवी का एक बेहत महत्वपुरुन हिस्सा है INS विकरांद INS विकरांद एक मैजस्टिक क्लास एरक्राफ्ट केरियर है इस एरक्राफ्ट के निर्मान का काम HMS हरकलीस के रूप में शुरू हुआ था जो की द्वितिये विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटिश रॉयल नेवी के लिए बनाया जा रहा था जाकर खत्म हुआ इसके बनने के बाद से भारत ने समुद्र में अपनी मजबूत पकड़ बना ली और साथ ही इस कैरियर की मदद से भारत ने आगे जाकर कई से नाओं को खदेड दिया INS विकरांद के इस योगदान के कारण इसके बारे में पूरी दरह जानना बहुत जरूरी हो जाता है जो इस वीडियो के माधियम से हम आपको बताने जा रहे हैं इसलिए अगर आपको हमारी ये कोशिश पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना मत भूलियेगा INS विकरांद के अगर इधिहास की बात करें तो वो शुरू होती है United Kingdom की Royal Navy से जब उसने छे Light Aircraft Carriers को कमिशन किया ताकि वो जर्मन और जापानी Navy का सामना कर सके इन छे Light Aircraft Carriers का निर्वान कर रहे शुरू हुआ और इसे काफी उन्नत तरीके से बनाया जा रहा था लेकिन दुए ये विश्व यूद के दौरान ये सारे Aircraft Carriers यूद की आवशकताओं से अलग थे जिसके चलते इनहें फिर Majestic Class Aircraft Carriers में बदल दिया गया ताकि आगे जाकर इन्हें अन्य देशों को भी बेचा जा सके इस बदलाव के साथ इन एरक्राफ्ट केरियर्स में कई बदलाव आए जैसे कि इनकी क्षमता, किपासिटी और शक्ती में ही बदलाव किये गए इनहीं मेंसे जो पांचवा Aircraft Carrier था इसे HMS हरकिलीस के नाम से जानते हैं उसे 7 अगस्त 1942 में विकर्स आमस्टॉंग द्वारा ओर्डर किया गया था जो कि 75 प्रतिशत तक पूरा हो चुका था बाद में इसे भारत द्वारा खरीद लिया गया और साथ ही इसे कई बदलावों के साथ ओर्डर किया गया जिसमें Angle Deck, Steam Captatus और एक Modified Island चैसी चीज़े शामिल है वैसे ये जान लेने के बाद कि ये भारत के पास कैसे आया और साथ ही इसके निर्मान कर कैसे संभव हुआ हमें ये भी जान लेना चाहिए कि आखिर ऐसी क्या खास चीज़े हैं जो इसे एरक्राफ्ट कैरियर को इतना खास और महचवपूरण बनाती है आयने स्विकरांद का स्टैंडर्ड लोट पे कुल वजन 15,750 लॉंग टन है और साथ ही साथ डीप लोट पर इसका वेट लगभग 19,200 लॉंग टन के बराबर होता है अगर बात करें इसके इंजन की तो इसे पार्संस गिराट टीम टर्वाइन्स के जोड़े से ताकत मिलती है जो कि इस एरक्राफ्ट केरियर को 46 किलोमेटर प्रतिगंटिक रफतार प्रदान करता है अगर आइनस विकरांद के इंधन की बात करें तो इलगभग 3,125 लॉंग टन तक फ्यूल केरी करता है जो कि इसे 22,000 किलोमेटर तक की रेंज प्रतान करता है और इसी के साथ अगर 43 किलोमेटर प्रतिगंटिक रफतार पर इसे चलाया जाए तो इलगभग 10,000 किलोमेटर तक की दूरी तैय कर सकता है साथी एर और शिप क्रू को मिला दिया जाए तो कुल 1110 ओफिसर्स और व्यक्ती मौजूद रहते हैं चलिए बात कर लेते हैं इसके वेबन्स की इसके साथ ही दुश्मनों के चक्खे चोड़ा देता है आइनस विक्रांद में 16-40 मिलिमीटर की वफोर्स एंटी एरक्राफ्ट गंज मौजूद थी जिसे बात में घटा कर आट कर दिया गया था कई बार इस एरक्राफ्ट केरियर में सी हॉक, सी हैरियर, हेल चेतक हेलिकॉप्टर्स और साथ ही अंटी सब्मरीन एरक्राफ्ट्स भी मौजूद रहते हैं यह हर प्रकार के कुल मिलाकर 21 से तेज एरक्राफ्ट्स को लेकर चल सकती है इसका डेक भी खास है जिसे खासतोर पर 11,000 किलोग्राम तक हैंडल करने के लिए बनाया गया है एक चीज जो इसे और शक्तिशाली बनाती है वो है LW-05 Air Search Radar एक ZW-06 Surface Search Radar और टाक्टिकल रेडार के साथ ही इसमें कई और Communication Systems मौजूद हैं जो INS विक्रांथ को काफी ताकतवर बनाते हैं इंडिया का पहला Aircraft Carrier INS विक्रांथ के रूप में 4 मार्च 1961 को बेलफास्ट में विजल लक्ष्मी पंडित ने कमिशन किया था इसका नाम विक्रांथ इसलिए रखा गया क्योंकि विक्रांथ का मतलब होता है सासी और अडिक 18 माई 1971 को इस कैरियर की डेक पर पहला Aircraft Land किया जो की राधा कृष्ण हरी राम तहिलानी द्वारा खराए गया था जो की लेफटेनन थे 3 नवंबर 1901 को विक्रांथ ने बंबे की नेवी फ्लीट को जॉइन किया इसके बाद इसे उपरेशन विजय के लिए डिप्लॉई किया गया था जो की कुआ की आसादी के लिए था लेकिन उस उपरेशन में इसका कोई खास महत्व नहीं रहा लेकिन फिर भी ये किनारे के आसपास पेट्रोलिंग करता रहा और दूसरे चाहसों की तखल अंदाजी के बचाफ के लिए लगा रहा जब भारत पाक युद्ध की तैयारी शुरू हुई तो इस्टन नेवल में आइनेस विक्रांथ को असाइन किया गया इस फ्लीट में आइनेस विक्रांथ, दो लेपट क्लास फ्रिगेट्स, आइनेस ब्रह्मा पुत्र, आइनेस बियास, पेट्रा थ्री क्लास कौवेट्स, आइनेस कमोर्ता, आइनेस कवरती, एक सम्मरीन आइनेस खंधरी मौजूद थी इस fleet को मजबूत बनाने का सबसे बड़ा भकसत पाकिस्तान के एरादों को नास्ते नाबूत करना था इसमें से सबसे महत्वपूर्ण था PNS गाजी को रोखना क्योंकि उसी से INS विकरांट को सबसे ज्यादा ख़त्रा था पाकिस्तान आई एनेस विक्रांद की मजबूती को समझ गया था और इसलिए वो कहीं न कहीं इसा निशाने पर लिये हुए था 23 जुलाई को विक्रांद कोचीन गया वेस्टन फ्लीट के साथ इसके बाद सी किंग लेंडिंग ट्रायल्स शुरू हो गया और फिर आईनेस विक्रांद रवाना हो गया इसके बाद कैरियर पर से उडान भरना एक बड़ी समस्या थी क्योंकि शिप की कप्तान एस प्रकासक फ 3-4 दिसंबर को एक धमाका भी रिकॉर्ड किया गया जिसके अगले सुभा जब टीम ने जाकर खोच की तो सामने आया कि पीनेस गाजी डूप चुकी है विक्रांद को दोबारा डिवलप किया और इस बार शिप के सी हॉक ने चैटागॉंग और कॉक्स बाजार हार्बर को जाकर हिट किया जिससे मौझूद ज्यादतर वेसल्स डूप गए इसके बाद सी हॉक ने कंटेनमेंट एरिया में हमला किया जिससे उसने कई पाकिस्तानी आर्मी बैरेक्स को तबाह कर दिया इस कमाल के समर्थन के चलते आयनेस विक्रांद और इसकी टीम ने दो महवीर चक मेडल्स हासल की हालांकि आयनेस विक्रांद ने युद्ध के बाद भारती ओपरेशन्स में इतना भाग नहीं लिया लेकिन फिर भी इसकी भागेदारी भारती इतिहास में बहुत अधिक रही है और इसके समर्थन के बाद ही भारत ने कई ओपरेशन सफलता पूर्वक पू नर नहीं मिला और म्यूजियम को बंद कर दिया गया जनवरी 2014 में आयनेस विक्रांद को एक ओनलाइन आक्शन के द्वारा दर्खाना शिप ब्रोकर को 60 करोड रुपे में बेच दिया गया जिसके कई दिनों बाद इसे सुप्रीम कोट द्वारा मन्जूरी दे दी गई आयनेस विक्रांद भारत के लिए गर्व का कारण बना और साथ ही कई सारी सफलताओं का माध्यम भी और हम हमेशा भारत के इस एरक्राफ्ट केरियर को गर्व और सम्मान से याद करेंगे आपको ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में बताइए अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों और सम्मान्धियों से शेयर भी करें धन्यवाद